एक और चीज जो मुश्किल लगती थी, नामुमकिन नहीं लेकिन मुश्किल लगती थी, क्योंकि जब हमने देखा कि बुरहान वानी को मौत के घाट उतारा गया, उसके बाद किस तरीके से पूरी घाटी जल उठी थी और बहुत ज्यादा हंगामा हुआ था, लेकिन अभी रियाज नायकू के बाद ऐसा लगा थोड़ी देर के लिए कि शायद जिस तरह से पत्थरबाज निकले, लेकिन बहुत लोकलाइज था। यानी हम ये समझें कि कश्मीर अब बदल रहा है, सैन्य बलों की कोशिशें, जो सरकारी नीतियां हैं, वो सारी चीजें हमें उस दिशा की तरफ ले जा रही हैं कि कुछ दिनों में हम कश्मीर समस्या नहीं कहा करेंगे।
निश्चय, मैं तो पहले से ये कहता था श्वेता जी कि कश्मीर कोई समस्या नहीं है, और ये कह कह करके कश्मीर इशू कश्मीर इशू हमने इशू बना लिया कि जम्मू कश्मीर उस समय भी भारत का एक प्रदेश था, स्टेट थी, जैसे कि पंजाब है, आंध्रा है, उसमें कोई अंतर नहीं, वही इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन और वही कानून, और जो बाधाएं थी वो पाँच और छः अगस्त के बाद मोदी जी के नेतृत्व में और गृह मंत्री अमित शाह की इनिशिएटिव से वो हटा दी गई। उस समय भी जो कुछ कहा जा रहा था आपने देखा, जितना पुरअमन रहा। मैं तो ये कहूँगा कि this has been one of the most peaceful festive seasons in Kashmir. अगस्त के बाद ईद आई, मुहर्रम आई, स्वतंत्रता दिवस आया, गणतंत्र दिवस आया, बीच में दीपावली आई, बीच में दशहरा आया, कहीं किस प्रकार की कोई नामुराद घटना नहीं घटी, कोई हिंसा नहीं हुई। बल्कि पहले तो होता था कि कभी भी कोई गणतंत्र दिवस आता या स्वतंत्रता दिवस आता तो कुछ ना कुछ शरारत हुआ करती थी। तो मुझे लगता है कि एक तरफ जैसा आपने ठीक कहा कि सुरक्षा बलों का भी अब नियंत्रण काफ़ी मुकम्मल हो चुका है, इसके साथ साथ लोगों में भी ये समझ आई कि ये जो तीन सौ सत्तर इत्यादि का जो झांसा उन्हें दे करके रखा था, ये मात्र उनको गुमराह करने के लिए चंद एक लोगों ने अपनी राजनीति को बनाए रखने के लिए, ताकि पुश्त दर पुश्त तीन चार पीढ़ियों तक वो अपनी प्रभुसत्ता बनाए रखें। ये बात अब कश्मीर के आम आवाम को समझ आने लगी, विशेष करके वहाँ के युवाओं को। और चूंकि आज की जनसंख्या में सत्तर प्रतिशत से अधिक चालीस वर्ष से कम अवस्था के लोग बसते हैं, उन्हें ये समझ में आने लगा कि हमें जानबूझ करके भारत के अनेकों युवा देश भर में फैले हुए जिस प्रकार से मोदी जी की नई नई स्कीमों का लाभ ले रहे हैं, उसके लाभार्थी हैं, उनको जानबूझ करके वंचित किया जा रहा था। और आज ग्लोबल वर्ल्ड है, कौन माता पिता नहीं चाहेगा कि उसका बच्चा उस ग्लोबल वर्ल्ड का एक लाभार्थी बने, उसमें वो अपनी वृद्धि, अपने विकास का प्रयास करे। ये सोच वहां पर आई, यही सोच बदलने लगी है सारे जम्मू कश्मीर में भी और सारे भारतवर्ष में भी। और इसीलिए शायद ये भी एक कारण रहा कि जिस तरह से कुछ एक हवा बनाने का प्रयास किया गया था चंद एक नेताओं ने, जिनको अपने राजनीति को खतरा मालूम हो रहा था, वो भ्रम भी जाता रहा। That myth has exploded.
अब कोरोना के जो मामले, जिन इलाकों का आपने कहा है कि आपके ऊपर जिम्मेदारी रही है, सबसे पहले तो सिक्किम का आपने एग्जाम्पल दिया, लेकिन समूचे नॉर्थ ईस्ट को भी हम देखें तो वहां पर बहुत आ, सही तरीके से इस महामारी को डील किया गया है। आपके हिसाब से क्या वजह रही कि पूर्वोत्तर के राज्यों में हमें उस पैमाने पर संक्रमण नहीं दिखा?
बहुत अच्छा किया श्वेता जी आपने ये प्रश्न पूछा। मैं चाहता था ये कहूँ, लेकिन मैंने सोचा कि अपने मुंह बात करूंगा तो अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनने वाली बात होगी, तो आपने ये प्रश्न करके मुझे अवसर दिया, बहुत बहुत धन्यवाद। सचमुच मैं ये कह रहा था अपने सहयोगियों के साथ कि पिछले छः वर्षों में प्रधानमंत्री मोदी ने जिस प्रकार से पूर्वोत्तर को एक प्राथमिकता दे करके ये ये प्रमाणित किया कि किसी भी तरह से पूर्वोत्तर की अवहेलना नहीं हो, होती जब तक कि मोदी जी प्रधानमंत्री हैं, जिस प्रकार से पहले होती रही थी, और उसका नतीजा है कि छः वर्षों में North East emerged as a model of development, जिस प्रकार से एक क्रांतिकारी वहां पर परिवर्तन बदलाव आया। और आज इस आपदा के बाद North East has emerged as a development of corona management, जिस प्रकार से हुआ है। और आज भी जब मैं आपसे बात कर रहा हूं, कुल मिलाकर के वहां पर एक सौ इकसठ केस आए हैं, एक्टिव उनमें से एक सौ सात हैं। पांच प्रदेश हमारे ऐसे हैं जो बिल्कुल कोरोना फ्री हैं, केवल आसाम, मेघालय और त्रिपुरा। और आसाम में भी चूंकि बाहर के रिटर्नीज आए थे आरंभिक दिनों में, जो कुछ यहाँ से गए थे निजामुद्दीन इत्यादि से, उसके कारण हुआ, अन्यथा वहां पर भी काफी हद तक नियंत्रण था। उसका कारण ये, सबसे पहली बात ये कि जब आरंभिक दिनों में ये शंका उठने लगी कि भौगोलिक स्थिति ऐसी है, टोपोग्राफी कैसी है, वहां पर एसेंशियल वस्तुओं का अभाव हो जाएगा, तो मोदी जी ने ये सुनिश्चित किया और प्रधानमंत्री का ये निर्देश था कि जो पेरिफेरल हमारे हिस्से हैं, विशेषकर पूर्वोत्तर, लद्दाख, जम्मू कश्मीर, आइलैंड टेरिटरीज, वहां एयर कार्गो के माध्यम से पहले से एसेंशियल सप्लाईज पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध करवा दी जाए।
पर कश्मीर के केसेस आपको परेशान करते हैं जितेंद्र जी?
और आज की डेट में तीन सौ से अधिक, साढ़े तीन सौ,
लगभग हजार का आंकड़ा है वहां पर भी।
हाँ मैं उसमें आ रहा हूँ, साढ़े तीन सौ टन,
जी
हाँ मैं अभी आपको उसी पे आ रहा हूँ, साढ़े तीन सौ टन सप्लाईज एयर कार्गो के माध्यम से पूर्वोत्तर पहुंची, बल्कि तीस मार्च को की रात को ही पहला फ्लाइट गुवाहाटी पहुंचा, दूसरे दिन नागालैंड। तो इस तरह से लोगों में एक कॉन्फिडेंस बिल्डिंग हो गया कि हमें कोई अभाव नहीं होगा एसेंशियल सप्लाई, और उसके बाद उनमें मोटिवेशन आ गई। और जैसे मैंने कहा कि उनकी संस्कृति में थोड़ा सा डिसिप्लिन पहले से ही मौजूद था। Border sealing, early border sealing was a very important factor, क्योंकि शुरू में ही ये निर्णय ले लिया गया कि हम पूर्वोत्तर के प्रदेश तीन चार देशों के साथ लगते हैं, बांग्लादेश, म्यांमार, भूटान और सिक्किम, जिसका आपने उल्लेख किया और प्रशंसा के योग्य है, वो तो पूरा नेपाल बॉर्डर से है। तो इन सबको आरंभिक दिनों में ही बड़े प्रभावी ढंग से सील कर दिया गया, तो आने जाने की आवाजाही भी रुक गई, अनुशासन रहा, पर्याप्त मात्रा में वहां पर सामग्री उपलब्ध रही। किसी भी समय हमें कोई पीपीई किट्स या मेडिकल इक्विपमेंट की कोई कमी का सामना नहीं करना पड़ा। और आज ये स्थिति है कि लोग स्वयं ट्रेसिंग में भी, जैसे देश के कुछ और हिस्सों में शायद हमें दिक्कत आती होती है, वहां पर नहीं आई।
जी
कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग में लोगों ने स्वयं हमें सहयोग दिया और कहा कि ऐसा। अच्छा, एक और बात बहुत बढ़िया है नॉर्थ ईस्ट में कि वहां पर एक कल्चर है वुमेन सेल्फ हेल्प ग्रुप्स का, वो पहले से ही वहां पर मौजूद था। और ये जो मास्क और फेस कवर का अभाव कुछ देश के और हिस्सों में आया, वहां आया ही नहीं, क्योंकि विमेन सेल्फ हेल्प ग्रुप्स ने इतने सुचारू ढंग से मास्क बनाई।
वो उन्होंने पूरा किया।
और मैं तो कहूंगा कि अगली बार हम आपको भी भेंट करेंगे।
समय की थोड़ी कमी है जितेंद्र सिंह जी, तो जो जो चीजें आपने समझाई हैं जी, मैं इंतजार जरूर करूंगी उसका।
इतने इतने हाँ इतने रंग, इतने इतनी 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 फैंसी मास्क बनाई है कि हर हर कपड़े के साथ अलग मास्क रहेगी।
जी वाह, बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बातचीत करने के लिए।